हेलो दोस्तों, civil Knowledge Point में आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं इस 3D मॉडल को डिस्कस करने वाला हूं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। दोस्तों यह प्लान एक हमारे सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट किया था, उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस का वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाला है, क्योंकि देख सकते हैं कि स्कूल का डिज़ाइन किया हूँ, जिसका प्लॉट साइज़ की बात करें तो 38 फीट इसका फ्रंट होने वाला है और इसका जो बैक है, बैक साइड ये 32 फीट में डिज़ाइन किया गया और इसकी लेंथ टोटल इसकी लेंथ 60 फीट में साइड हो जाता है इसका। इसकी प्लॉट एरिया की बात करें तो देख सकते हैं टोटल प्लॉट एरिया यहाँ पे आपका 60 फीट लंबाई और 38 फीट इसका फ्रंट होने वाला है और बैक साइड 32 फीट में डिज़ाइन किया है। दोस्तों इसका देख सकते हैं यहाँ पे स्कूल का जो डिज़ाइन किया गया है वो 40 फीट लंबाई होने वाला है, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक 40 फीट, और इसका जो फ्रंट है वो 28 फीट में डिज़ाइन किया है, इस मतलब कि लंबाई और चौड़ाई 28 फीट बाई 40 फीट में डिज़ाइन किया गया है। दोस्तों आप, आप भी चाहते हैं ऐसा ही घर का या स्कूल का डिज़ाइन करवाना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको आपको 3D मॉडल को बनाने के लिए कोशिश किया जाएगा। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, इसमें बताएंगे कि इसका टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कितना आने वाला है, इस 3D मॉडल के बारे में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसका फ्रंट में देख सकते हैं यहाँ पे चारों साइड से एक बाउंड्री वॉल देखने को मिल जाता है, जो कि 5 फीट हाइट में डिज़ाइन किया गया। साथ साथ यहाँ पे देख सकते हैं मेन एंट्री डोर हो जाता है, ये मेन एंट्री डोर है। और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से मैंने डिज़ाइन वगैरह किया हूँ वॉल पे, और यहाँ पे स्कूल का नाम भी दिया। यहाँ से जैसे अंदर की तरफ एंट्री करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं 20 फीट बाई 38 फीट में प्ले ग्राउंड मिल जाता है। और इसी प्ले ग्राउंड में देख सकते हैं यहाँ से मेन एंट्री डोर है और यहाँ से आप अंदर की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पे एक खूब सुंदर सा यहाँ पे एक पोर्च का डिज़ाइन किया गया है, जिसमें देख सकते हैं दो कॉलम का यूज किया गया है। साथ में यहाँ पे आपको ये भी देखने को मिल जाता है, यहाँ पे स्टेयर केस का डिज़ाइन किया हूँ, इस सीढ़ी से आप टेरेस पे जा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं रेलिंग कुछ इस तरह से सर्कुलर टाइप का देखने को मिल जाता है। यहाँ पे छोटे-छोटे स्मॉल होल भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं स्मॉल होल का डिज़ाइन किया गया है रेलिंग में, जिससे काफ़ी अट्रैक्टिव लुक मिल जाता है। चलिए दोस्तों अब आपको अंदर लेकर चलते हैं। देख सकते हैं दोस्तों ये आपका ग्राउंड फ्लोर का डिज़ाइन कुछ इस तरह से होने वाला है। फ्रेमवर्क का डिज़ाइन किया गया है, जिसमें आपको टोटल 16 कॉलम देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरह से प्लिंथ लेवल और देख सकते हैं बीम का कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया हुआ है। स्कूल का साइज इसका 28 फीट फ्रंट होने वाला है और साथ में देख सकते हैं 40 फीट इसकी लंबाई है। ये तो हुआ आपका ग्राउंड फ्लोर में कुछ इस तरह से फ्रेमवर्क का डिज़ाइन कैसे करना, उसके साथ साथ मैंने अब, अब मैं आपको ब्रिक वर्क का काम करके दिखा देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे ब्रिक वर्क कुछ इस तरह से होने वाला है। वॉल डिज़ाइन किया हूँ और कहाँ कहाँ विंडोज़ प्रोवाइड करना है। इधर की तरफ आपको एक भी विंडोज़ देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ पे दूसरे किसी का प्रॉपर्टीज़ है।
दोस्तों स्टोर से जैसे ही अंदर की तरफ एंट्री करेंगे तो सबसे पहले देख सको सिक्स फीट का वाइड पैसेज देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे फर्स्ट में आपको देख सकते हैं प्रिंसिपल ऑफिस का डिज़ाइन किया गया है जो कि twelve feet by ten feet का होने वाला और इससे अटैच्ड आपको यहाँ पे टॉयलेट बाथरूम भी मिल जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफिस है और यहाँ पे आपको क्लासरूम नंबर वन मिल जाता है। एक यहाँ भी देखने को मिल जाता है क्लासरूम, टोटल फाइव क्लासरूम देखने को मिल जाता है। सभी में आपको विंडोज़ देखने को मिलेगा। सभी क्लासरूम का size twelve feet by ten feet में डिजाइन किया गया है। दोस्तों इसे कलर कॉम्बिनेशन देख सकते हैं, कुछ इस तरह से स्काई कलर पे रखा हूँ। आप अपने according different different colour combination कर सकते हैं। सकते देख सकते हैं यहाँ पे ट्रायंगल शेप में फ्री स्पेस है जहाँ पे गार्डनिंग वगैरह कर सकते हैं। दोस्तों प्लेग्राउंड में देख सकते हैं कुछ इस तरह से मैंने ट्री वगैरह का डिजाइन किया हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट तरह से डेकोरेट कर सकते हैं। स्कूल का डिजाइन दोस्तों ऐसा ही और सारा वीडियो देखने के लिए ऊपर आई बटन में लिंक दिया गया, वहाँ पे जाकर देख सकते हैं या आप हमारे प्लेलिस्ट को चेक कीजिए, वहाँ भी आपको डिफरेंट डिफरेंट प्लॉट साइज का प्लान देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये हुआ आज का वीडियो, फिर मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में।